नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. Singh Rashifal 2022, पांच ऐसी चीजें जो आपको मिलकर रहेगी। आखिर वो क्या है जो 2022 में जरूर मिलेगी, आइए जानते हैं विस्तार से। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। सिंह वालों, 2022 थोड़ा उतार चढ़ाव तो देगा। ऐसे में सबसे पहले हम आपको कह दें कि सोच समझकर ही कोई भी निर्णय लेना है, भावनाओं में बहकर निर्णय बिल्कुल भी ना लें। तो राहु का दसम भाव में गोचर व्यापारी वर्ग लोगों को लाभ तो देगा, लेकिन किसी से भी ना उलझे। शत्रु थोड़े से आपको डिस्टर्ब कर सकते हैं। छठे भाव में शनि और बे गुरु बृहस्पति की युति के कारण आपके लिए थोड़ी मुसीबत यहाँ बढ़ी हुई है। तो क्या होगा, क्या कैसे बचे? तो 12 अप्रैल 2022 को देवगुरु का मीन राशि में प्रवेश करने से सिंह वालों को सुखद परिणाम मिलेंगे, जिसके कारण घर परिवार में धर्म और मंगल कार्य जरूर होंगे। 13 अप्रैल को शुक्र मिथुन राशि में गोचर करेंगे, मेहनत का फल जरूर मिलेगा, अपना मकान का सुख, पूर्ण सुख मिलकर रहेगा। थोड़े बहुत वैवाहिक जीवन में उतार चढ़ाव दिखते हैं तो इसका ख्याल बनाए रखें। 30 अप्रैल 2000, 29 अप्रैल 2022 को यहाँ पर शनिदेव भी राशि परिवर्तन कर रहे हैं और 30 अप्रैल 2022 को सूर्य का ग्रहण भी लग रहा है। तो ऐसे में सिंह राशि के नवम भाव में होगा, तो आपके लिए ये समय हालांकि उत्तम है। आपका फंसा हुआ अटका हुआ कार्य एक बार फिर से गति पकड़ेगा, मान सम्मान बढ़ेगा और 25 अक्टूबर को दूसरा सूर्य ग्रहण पड़ेगा जो सूर्य सिंह राशि के तीसरे भाव में होगा। तो परिश्रम का फल मिलेगा। नकारात्मक चीजों से बचना होगा। किसी भी नए कार्य की शुरुआत इस पीरियड में मत करें। हालांकि 16 मई को साल का पहला चंद्र ग्रहण है और वो भी चंद्रमा सिंह राशि के चौथे भाव में है। ऐसे में माँ के स्वास्थ्य का ख्याल रखें। तो चलिए अब जानते हैं आपके बारे में, आपके करियर के बारे में क्या मिलकर रहेगा। सबसे पहले तो 13 अप्रैल को देवगुरु का मीन में आने से बृहस्पति की यह स्थिति आपके लिए लाभदायक है। व्यापारी वर्ग भाइयों को आय के नए स्रोत मिलकर रहेगा। विदेश से व्यापार करते हैं तो अपार सफलता देकर रहेगा गुरु यहाँ पर। 12 अप्रैल को राहु का मेष में आने से यकीनन केतु का भी परिवर्तन हो रहा है, तो राहु और केतु विदेश से जुड़े व्यापारी जो है उनको लाभ करवा कर रहेंगे और खूब पैसा देंगे विदेश से राहु केतु।
पर दूसरी तरफ शत्रुओं से, गुप्त शत्रुओं से सावधान रहने की भी आवश्यकता है। राहु केतु सफलता के साथ साथ भटकाव भी देता है, इसलिए एकाग्रता से कार्य करें, वरना भटकाव भी हो जाएगा। 29 जुलाई को बृहस्पति वक्री होंगे, जिसके परिणाम स्वरूप कार्य स्थल पर आपका सम्मान बढ़ेगा और केतु वजह से मन में भटकाव पैदा होगा। गुरु और शनि का सकारात्मक प्रभाव हालांकि संभाल लेगा स्थिति को, लेकिन 12 जुलाई 2022 को शनि वक्री होकर एक बार फिर से मकर में प्रवेश करेंगे, जो सिंह वालों के छठे भाव में होगा। तो शनि की यह स्थिति सरकारी जो लोग नौकरी करते हैं उनके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा, सरकार से लाभ मिलकर रहेगा, अटके हुए कार्य पूरे जरूर करवाएगा। पर भटकाव है और जल्दबाजी में निर्णय तो बिल्कुल भी ना ले, वरना आप फंस जाइएगा। बात करते हैं धन की कि आखिर धन में क्या देगा। देखिए, बृहस्पति की दृष्टि धन भाव पर है, ऐसे में आय के नए स्रोत जरूर देगा देवगुरु और आप की आर्थिक स्थिति बढ़िया होकर रहेगी। 12 अप्रैल को राहु मेष में आएंगे, तो ऐसे में क्या होगा, भाग्य भाव में आने से आपका पराक्रम राहु बढ़ाएंगे और बस थोड़ा सा भटकाव से बचना है। ज्योतिष कहता है कि चल अचल संपत्ति प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करेंगे और इसका आपको लाभ जरूर मिलेगा। अब 29 अप्रैल को शनिदेव कुंभ में जाएगा, तो ऐसे में ससुराल पक्ष से आपको धन लाभ करवा कर रहेगा। हो सकता है विवाह तय हो उच्च घराने में। 12 जुलाई को शनिदेव वक्री होकर फिर से मकर में आएंगे, जिसके कारण विदेश से जुड़े लोगों को ज़्यादा लाभ देकर रहेगा। कुल मिलाकर धन के मामलों में चीज़ें बढ़िया है, तो आपके लिए ये साल 5 लाभ दे रहे हैं, उसका फ़ायदा उठाएं। धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे।